आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों World History Lecture 2 हम देखेंगे, American Revolution and War of Independence, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर सीरीज वाइज चल रहे हैं दोस्तों। इससे पहले मैंने ग्लोरियस Revolution पे लेक्चर किया था, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की पे, तो आप वो वाला लेक्चर जरूर देखिएगा और सीरीज वाइज चलेंगे। मैं आपसे आपको डेट बता दूंगा कि अगला लेक्चर कब आएगा। अब अगला लेक्चर आएगा दोस्तों 28 मई को फ्रेंच Revolution पे, ठीक है, तो वहां मिलते हैं। अब American Revolution और वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस की बात करें तो ये एक ऐसा इवेंट था जिसने पूरी दुनिया को बदल दिया। एक ऐसा इवेंट था जिससे ये यकीन हो गया कि ब्रिटिश को हराया जा सकता है, क्योंकि सबसे पहली बार ब्रिटिश को हराया गया, इतनी बड़ी पावर को हराया गया, ठीक है। एक ऐसा इवेंट था जिसने डेमोक्रेसी, रियल डेमोक्रेसी को जन्म दिया, समझ रहे हैं। हालांकि फ्रेंच Revolution भी साथ-साथ इसके चला, वो हम इस लेक्चर के बाद देखेंगे, उसने भी डेमोक्रेसी को जन्म दिया और एक ऐसा इवेंट था जिसका असर भारत पे भी हुआ। तो मैं सारी चीजें देखेंगे दोस्तों, वंस एंड फॉर ऑल आपके सारे डाउट्स खत्म हो जाएंगे। एक आपसे रिक्वेस्ट है, इस चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं देखता हूं कि जो 50% लोग विजिट करते हैं वो चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। दोस्तों एक सेकंड लगना है आपको, एक सेकंड से भी कम समय लगना है। बेल आइकन दबाइए, सब्सक्राइब करिए, नोटिफिकेशन पाइए। अगर आपको लगता है कि हमारे लेक्चर्स आपकी हेल्प कर रहे हैं, क्योंकि हमको बहुत सपोर्ट मिलता है, अच्छा लग-, लगता है जब हम देखते हैं हमारा सब्सक्राइबर काउंट बढ़ रहा है। तो इसी अच्छे नोट के साथ लेक्चर को शुरू करते हैं। ट्विटर पे मैं हूं, ये रही मेरी आईडी, आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है। साथ ही साथ जैसे ही लेक्चर अपलोड होता है, एक मिनट बाद उसकी pdf अपलोड हो जाती है। आप लोग बोलते हैं ना कि सर pdf नहीं मिलती है, आप स्टडी Glows के टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब करिए, आपको यहां पे सारी पीडीएफ्स मिल जाएंगी। दोस्तों अब हम आते हैं क्या था ये। देखिए अमेरिका की बात करें तो अमेरिका एक ऐसा देश है जहां पे पूरी दुनिया भागती है, ये बिल्कुल सच बात है। भारत भी, भारतीय भी, इंडियंस भी अमेरिका भागते हैं, है ना। क्यों? वहां पे चलता है रूल ऑफ लॉ। भारत में भी है रूल ऑफ लॉ, लेकिन वहां पे रूल ऑफ लॉ बड़ा स्ट्रिक्ट है, वहां सब कुछ कानून के हिसाब से होता है। डोनाल्ड ट्रंप तक को इंपीच कर दिया जाता है इस साल, बच गए किसी तरीके से, समझ रहे हैं। तो वहां पे रूल ऑफ लॉ चलता है, हर कोई कानून के हिसाब से काम करता है। करप्शन वहां पे भी है, लेकिन सिस्टम बहुत तगड़ा है वहां का। इसीलिए हम देखते हैं कि अमेरिका एक डेवलप्ड कंट्री है। अमेरिका में भैया इंडियंस तो अमेरिका में भर भर के जाते हैं, वहां की इकोनॉमी को मदद करते हैं। लेकिन ये जो रूल ऑफ लॉ है, ये जो डेमोक्रेसी है रियल टाइम्स में, हालांकि अभी डेमोक्रेसी इंडेक्स में अमेरिका भी एक फ्लॉड डेमोक्रेसी है, बट स्टिल अगर, अगर हम देखें कि ये जो डेमोक्रेसी है, ये जो आइडियाज है अमेरिका में कहां से आए, इससे पहले हम, अ, हमको जाना पड़ेगा इस रेवोल्यूशनरी वॉर में, ठीक है। अमेरिका भी एक मोनार्की हो सकती थी, लेकिन अमेरिका ने अपने आप को एक रिपब्लिक होना ज्यादा सही समझा, ठीक है। इसके रूट्स जो हैं वो है American Revolution में, जो कि 1775 में, 1775 में शुरू हुआ और अल्टीमेटली 1783 में खत्म हुआ, जब ट्रीटी ऑफ पेरिस साइन हुई और अमेरिका आजाद हो गया था।
जो लीडर्स थे, अभी मैं लीडर्स के नाम बताऊंगा दोस्तों, जो लीडर्स थे वो बोलते थे कि अमेरिका इतना बड़ा है, यहां के खुद के लोग गवर्न कर सकते हैं, खुद के लोग ही काफी हैं यहां पे गवर्न करने के लिए। अमेरिका आज डोनाल्ड ट्रंप बोलते हैं मेक अमेरिका ग्रेट अगेन, लेकिन अमेरिका को माइग्रेंट्स ने बसाया है, अमेरिका को प्रवासियों ने बसाया है। वहां के जो मूल, आ, मूल निवासी हैं, जो ट्राइब्स हैं, उनकी तो हालत बहुत खराब है। 500 से ज्यादा रिकॉग्नाइज्ड ट्राइब्स हैं अमेरिका में। अमेरिका तो बेसिकली ट्राइबल था, जिनको रेड इंडियंस बोला जाता था, लेकिन हम ये देखते हैं कि उनके तो राइट्स है ही नहीं। तो अमेरिका को एक तरीके से यूरोपियंस और अफ्रीकन्स ने बसाया है, समझ रहे हैं? तो माइग्रेंट्स नहीं। और आज डोनाल्ड ट्रंप बोल, बोल रहे हैं बाहर से कोई नहीं आना चाहिए, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप को शायद यही नहीं पता कि अमेरिका को बाहर वालों नहीं बसाया है। एनी वो, वो एक अलग टॉपिक है। तो ये Revolution है दोस्तों, 1775 से लेकर 83 तक चला। अब हम एक एक चीज देखेंगे, क्या कॉज था, क्यों Revolution हुआ और इंपॉर्टेंट लीडर्स के बारे में जानेंगे। एक चीज आपको बताना चाहता हूं, you know, कभी भी जब युद्ध होता है, रिबेलियन होता है, तो आपको सपोर्ट की जरूरत होती है, पैसे की जरूरत होती है। You will be surprised to know कि when this war was fought, जब ये वॉर हो रहा था, लड़ा जा रहा था, American आर्मी के पास एक ढेला नहीं था, उनके पास हथियार नहीं थे, उनके पास खाने को कुछ नहीं था, खाने के लिए पैसे नहीं थे, उनके पास यूनिफॉर्म्स नहीं थे, पहनने के लिए जूते तक नहीं थे। लेकिन उसके बावजूद जॉर्ज वॉशिंगटन के नेतृत्व में क्या जबरदस्त बहादुरी दिखाई है American आर्मी, American आर्मी ने, कॉन्टिनेंटल आर्मी ने, समझ रहे हैं? तो ये चीज है। अब दोस्तों ये देख लीजिए, ये वर्ल्ड मैप है, फिजिकल मैप, ये है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, ठीक है, और ये है आपका साउथ अमेरिका, इसी को पूरा American कॉन्टिनेंट कहते हैं, ये है कनाडा, ठीक है। तो अगर हम यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की बात करें दोस्तों, तो अभी 50 स्टेट्स हैं। अमेरिका का फेडरल स्ट्रक्चर आपको पता ही है, लेकिन ओरिजिनली 13 कॉलोनीज थी। अब कॉलोनीज का नाम सुन के ही आप समझ गए होंगे कि ब्रिटिशर यहां पे आए। यूरोपियंस ने दोस्तों देखिए, सबसे पहले अमेरिका पे कौन आया? क्रिस्टोफर कोलंबस, नाम सुना होगा। क्रिस्टोफर कोलंबस ने अमेरिका को डिस्कवर किया, ठीक है। शुरुआत कहां से हुई थी? शुरुआत हुई थी दोस्तों फिफ्टींथ सेंचुरी से। मिड 1400 में क्या हुआ, मतलब 1470-80 के आसपास क्या हुआ कि वास्को डगामा निकले, है ना, और 1493 आते आते, मतलब 1498 आते आते वास्को डगामा भारत आए। क्यों? क्योंकि ये जो जमीनी रास्ता था इस पे कब्जा हो गया था किसका? अरब्स का। इस्लाम का उदय हो गया था 632 एडी के आसपास, तो यहां पे अरब्स ने कब्जा कर लिया था। ये रास्ता बड़ा खतरनाक था। तो जो यूरोपियंस थे, ठीक है ना, ये है ब्रिटिश, याद रखिएगा, मैं दिखा देता हूं, ये है आपका ब्रिटिश आइल्स, है ना। तो जो यूरोपियंस थे उन्होंने क्या बोला, स्पेन ने क्या बोला कि अब हमको समुद्री रास्ता खोजना है। पुर्तगालियों ने क्या बोला, हमको समुद्री रास्ता खोजना है। तो वास्को डगामा निकले समुद्री रास्ते से और ये पूरा अफ्रीका होते हुए ये सब कुछ ये भारत पहुंचे, समझ रहे हैं। तो एक तरीके से समुद्री रास्ता निकाल दिया गया। चौदह सौ अट्ठानवे में कैलिकट में आए। वो कहानी अलग है, वो मैंने कवर भी की हुई है दोस्तों, आप देख लीजिएगा लेक्चर उठा के। अब उसके बाद होड़ लग गई, हर किसी को भारत आना था। क्यों? भारत एक स्ट्रैटेजिक पॉइंट है, भारत पे कंट्रोल करके, एक तो भारत पे मसाले और भारत से एक्सपोर्ट, दुनिया की one third of GDP Bharat control करता था, है ना। तो अब होड़ लग गई कि हर किसी को भारत भेजो, ठीक है। इसी में एक थे क्रिस्टोफर कोलंबस। क्रिस्टोफर कोलंबस को भी स्पेन ने स्पॉन्सर किया था कि क्रिस्टोफर कोलंबस को भी भारत भेजो। अब प्रॉब्लम यह हुई कि क्रिस्टोफर कोलंबस चले गए उल्टी जगह, स्पेन से आए थे, ये उल्टी जगह चले गए। इनको जाना तो इधर था लेकिन चले, अब उस समय कोई मैप तो था नहीं, फोन तो था नहीं, उठा के जीपीएस ऑन किया पहुंच गए, नहीं तो उल्टी डायरेक्शन में चले गए और पहुंच गए यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। उस समय तो अमेरिका नहीं था। अब जब इस कॉन्टिनेंट पे पहुंचे, बहुत बड़ा लैंडमास था, उन्होंने बोला यही अमेरिका है। क्रिस्टोफर कोलंबस ने बोला यही अमेरिका है। इसीलिए यूरोपियन जो है, यहां पे जो लोग रहते थे, आप सोचते होंगे कि आज अमेरिका में उनकी ट्राइब को रेड इंडियंस क्यों बोला जाता है। मैक्सिको में भी आप देखेंगे, वहां पे भी जो मैक्सिको का जो कल्चर है वो भारत से बहुत मिलता, मिलता जुलता है, है ना। वहां के लोग भी बिल्कुल हमारी तरह ब्राउन पीपल। तो आप सोचते होंगे कि इनको रेड इंडियंस क्यों बोला जाता है। इसीलिए जब क्रिस्टोफर कोलंबस पहुंचे ना अमेरिका, ठीक है, तो उन्होंने बोला यही भारत है, और यहां पे फिर रेड इंडियंस इनको बोलना शुरू कर दिया। अब हम ये देखते हैं कि स्पेन आया, स्पेन ने अपनी कॉलोनी बनाई, ये सेंटा फे मैक्सिको पे पूरा कब्जा किया, ठीक है। उसके बाद फ्रांस आया और फिर आया ब्रिटिश, समझ रहे हैं। अब जब ब्रिटिशर अमेरिका में आया तो ब्रिटिश तो बड़ा ताकतवर था ही, रिसोर्सेज बहुत ज्यादा थे वहां पे, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की आई गई थी। तो ब्रिटिश ने अमेरिका पे कब्जा करना शुरू कर दिया। तीन सेटलमेंट्स यहां पे आए थे दोस्तों, तीन यहां पे यूरोपियन सेटलमेंट्स थे। एक था स्पेन, स्पेन तो सबसे पहले आएगा ही, फिर था फ्रांस, ठीक है, और उसके बाद था ब्रिटिश, ठीक है। और ब्रिटिश ने ओरिजिनली थर्टीन कॉलोनीज बना ली सत्रह सौ बत्तीस में। ब्रिटिशर ने पहले क्या किया, पहले तो यहां पे आ, हम ये देखते हैं कि कारोबार किया, मतलब पहले इस पूरे आइलैंड, इस पूरे कॉन्टिनेंट को कंट्रोल किया, ठीक है। अब कंट्रोल दोस्तों क्या था, इसमें एक और चीज आती है, स्लेव्स। अफ्रीका में भर भर के स्लेव्स लाए गए और ये साउथ अमेरिका तो पूरा स्लेव से भर दिया गया। पुर्तगाल ने तो ये पूरे ब्राजील को स्लेव से भर दिया, है ना। ब्राजील में आज भी देखेंगे आपको ब्राउन और ब्लैक पीपल मिलेंगे, वो इंटरमिक्सिंग है एक तरीके से रेसेस की। क्यों? क्योंकि यहां पे अफ्रीका से पूरा स्लेव ट्रेड शुरू हो गया था, ठीक है। देखिए ये अमेरिका है और ये है साउथ अमेरिका।
अब ये रिसोर्सेज यहाँ पे बहुत सारे मिलते हैं। कॉटन कल्टीवेशन अमेरिका के साउथ में बहुत बढ़िया होती है। इधर देखें तो शुगर, टोबैको, तो ये जो है ये खेत में उगाया जाता है ना, इसके लिए बड़ी मेहनत लगती है। तो अब मैन पावर कहाँ से लाएँगे? यूरोप की मैन पावर वैसे बड़ी इनलाइटेंड, यूरोप में जो लोग रहते थे वो वैसे ही बहुत इंटेलेक्चुअल, और यूरोप की पॉपुलेशन बहुत कम थी। तो अफ्रीका इतना बड़ा था कि भर भर के लोगों को ये साउथ अमेरिका में उठा के ला के रख दो, और बड़ी खराब कंडीशन थी। तो इनसे 24 घंटे काम कराया जाता था। तो साउथ अमेरिका और नॉर्थ अमेरिका ये सब माइग्रेंट्स यहाँ पे इनको बसाया गया है बेसिकली, ठीक है। तो ये स्लेव ट्रेड भी शुरू हो गया। ये क्या करते थे, स्लेव्स जो आते थे, ये गोल्डन ट्रायंगल आपको याद ही होगा, स्लेव जो आते थे यहाँ पे काम करते थे और उसके बाद जो फिनिश गुड्स हैं वो फिर पूरी दुनिया में जाते थे। समझ रहे हैं, अफ्रीका, अफ्रीका से स्लेव्स आ रहे हैं यहाँ पे काम कर रहे हैं, और यही जो गुड्स होते थे वो यूरोप में जाते थे, यूरोप से फिर पूरी दुनिया में डिस्ट्रीब्यूट होते थे, इंक्लूडिंग अफ्रीका और इंडिया। समझ गए? तो यही मेन पर्पस यही था कॉलोनाइजेशन का, ठीक है, कि सारे रिसोर्सेज को खत्म कर दो, हम अपने हिसाब से उसको यूज करेंगे। ब्रिटेन यही चाहता था। ये बैकग्राउंड क्लियर हो गया, समझ गए आप, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। अब दोस्तों हम थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड करते हैं। 1732 आते आते 13 कॉलोनीज बनाई थी, ओरिजिनल 13 कॉलोनीज थी, ठीक है। ये आप देख सकते हैं ना, ये है 13 कॉलोनीज, नाम भी दिया है, आप देख रहे हैं वर्जीनिया, ठीक है, Massachusetts, New Hampshire, New York, Maryland, Connecticut, Rhode Island, ये सब याद करने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। Delaware, North Carolina, New Jersey, South Carolina, Pennsylvania, Georgia. 1732 आते आते 13 कॉलोनीज हो गई थी ब्रिटेन की। ये चीज आप समझे। और ये शुरुआत, शुरुआत कब हुई थी? 1607 में, 1607 में शुरुआत हुई थी। अब ब्रिटेन ने ये 13 कॉलोनीज बना दी, और जब ये 13 कॉलोनीज बनाई तो ब्रिटेन ये कहता था कि जो भी बिजनेस होगा वो हम करेंगे। समझ रहे हैं? ब्रिटेन ने पता है क्या किया? धीमे धीमे करके ब्रिटेन ने यहाँ की ट्राइब्स को खत्म करना शुरू किया। अमेरिका में सिर्फ और सिर्फ ट्राइबल रहते थे ही, इंडिजीनियस लोग, लेकिन इनको खत्म करना शुरू किया। अरे यार, डिस्ट्रक्शन ऑफ एस्टेक एम्पायर पढ़िएगा, हर्नांडेज कॉर्टेस ने किस तरीके से यहाँ पे मायन सभ्यता, एस्टेक एम्पायर था, खत्म कर दिया, जड़ से उखाड़ दिया और सब यूरोपियंस आ गए। स्पेन ने ऐसा कत्लेआम मचाया था यहाँ पे दोस्तों 1595 के दौरान, समझ रहे हैं, पूरे के पूरे मेक्सिको के एम्पायर को ही खत्म कर दिया था। तो ओरिजिनल 13 कॉलोनीज, इन सबने जो कब्जा किया है ना, ब्रिटेन, फ्रांस, ये बड़े खतरनाक लोग थे, वहाँ के मूल निवासियों को खत्म कर देते थे, ठीक है। अगर तुम काम नहीं करोगे तो मार देंगे, इनके हाथ खून से रंगे हुए हैं। तो 13 कॉलोनीज ये थी, ठीक है, ओरिजिनली 13 कॉलोनीज थी, ठीक है। अब यहाँ पे यूरोपियंस आके रहने लगे। अमेरिका में आपको गोरे क्यों मिलेंगे? जहाँ पे आपको दुनिया में गोरे मिल रहे हैं वो सब यूरोपियंस है, है ना, याद रखिएगा, वो सब यूरोपियन जाके बसे हुए हैं वहाँ पे।
तो यहाँ पे यूरोपियंस आके रहने लगे और यूरोपियंस ने फिर यहाँ पे अपना ट्रेड शुरू कर दिया, ठीक है। स्पेशली ब्रिटिश, अगर ब्रिटिश की बात करें, मेन ब्रिटिश की हम बात करेंगे तो इन 13 कॉलोनीज में इन्होंने अपना ट्रेड शुरू कर दिया। ये आज का अमेरिका है, या ये आज का अमेरिका आप देख रहे हैं, ये ओरिजिनल, मतलब आज अगर बात करें हम तो ओरिजिनल 13 कॉलोनी से एक्सपैंड होके ये 50 तक आ गया है। अमेरिका की अगर असेंबली की बात करें, कांग्रेस की बात करें, तो वहां का लोअर हाउस क्या है? House of representative, upper house है सेनेट, और सेनेट में 100 सीटें हैं और टोटल है 50 स्टेट, यानी कि हर एक स्टेट की 2 सीटें हैं, ठीक है ना। भारत में पॉपुलेशन के हिसाब से सीटें होती है, वहां ऐसा नहीं है, तो वहां पे इक्वल रिप्रेजेंटेशन मिलता है। खैर वो भी मैं कहां भी उधर चला जाऊंगा तो दिक्कत हो जाएगी। आज का अमेरिका है। अब हम देखते हैं दोस्तों Causes क्या क्या थे, ठीक है। देखिए सब कुछ बढ़िया है, ट्रेड बहुत बढ़िया चल रहा है, नथिंग टू वरी अबाउट, है ना। दिक्कत तब होती है जब लोगों को दबाया जाने लगता है, समझ रहे हैं। प्रॉब्लम ये थी कि अमेरिका में क्या होता था कि अमेरिका, अ, पे कंट्रोल था ब्रिटिश का। ब्रिटिश में थी असेंबली 1756 आते आते, मतलब 1688 तो बाकायदा पूरा ब्रिटेन जो है वो वहां पे संविधान आ गया था, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की आ गई थी, बिल ऑफ राइट्स आ गए थे, और बाकायदा वहां पे असेंबली के पास ज्यादा ताकत आ गई थी, जो पार्लियामेंट है ब्रिटिश की, ठीक है। तो ब्रिटेन में जो पार्लियामेंट में बैठते थे, जो लेजिस्लेटर थे, उन्हीं के पास सारी ताकत थी। अमेरिका में ये लोग पूरा कंट्रोल कर रहे हैं, बट स्टिल पार्लियामेंट में नो रिप्रेजेंटेशन। तभी तो बोला था ना, रो, नो टैक्सेशन विदाउट रिप्रेजेंटेशन, ये अमेरिका का नारा था, अभी हम बात करेंगे उसकी भी। जो भी होता था सरकार का, जो गवर्नमेंट का जो, अ, सरकार थी यहां पे अमेरिका में चल रही थी, उसका गवर्नर जो होता था वो भी ब्रिटेन का होता था, और वो सब ब्रिटिश से कंट्रोल होता था, सब कुछ ब्रिटेन में कंट्रोल होता था। दिक्कत ये थी, चलो ये भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, यहां तक भी हम देखते हैं कि कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अमेरिकन को ट्रेड में कुछ नहीं मिलता था। जो भी प्रॉफिट होता था यहां पे, जो ट्रेड होता था वो पूरा का पूरा प्रॉफिट किसको जाता था? ब्रिटेन को। यहां पे किसी को कोई भी पैसा नहीं मिलता था। अब दोस्तों इसको आप हर जहां पे भी Revolution हुए दोस्तों, एक चीज आप गांठ बांध लीजिए, जब भी आप आंसर राइटिंग करेंगे, जहां पे भी Revolution हो रहे हैं, स्पेशली अगर हम सिक्सटीन्थ सेवनटीन्थ की बात करें, आप हमेशा रिनेसा को जरूर डाल दीजिए उसमें, अपने आंसर में रिनेसा को जरूर कोट करिए। ये पुनर्जागरण का पीरियड है, प्रबोधन काल है ये। लोग यहां पे बड़े-बड़े फिलोसोफर्स जो हैं वो यहां पे आ रहे हैं और क्या बोल रहे हैं कि उठो भैया, सबसे इंपॉर्टेंट तुम हो, लोगों को जगा रहे हैं। मॉन्टेस्क्यू हो गए, इमैनुअल कांत हो गए, रूसो हो गए, ये सब के सब बड़े-बड़े philosopher, and you will be surprise to know, ये पूरा रेनेसा पीरियड जो है ना, ये यूरोप से ही शुरू हुआ, यूरोप को ही ले डूबा, है ना। रूसो जो है ना ब्रिटेन में ही जाके सेटल हुए थे, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं, ये प्रबोधन काल भी चल रहा है, जिसकी वजह से लोग और ज्यादा इनलाइटन हो रहे हैं। अब अमेरिका में ये बहुत तेजी पकड़ेगा, कैसे अभी हम बताते हैं। अब कुछ हम इमीडिएट Causes की बात कर लेते हैं। सेवन इयर्स वॉर, ठीक है, 1756 से लेकर 1763 तक।
सेवन ईयर वॉर की बात करें, इसको वर्ल्ड वॉर जीरो बोला जाता है क्योंकि इसमें पूरी दुनिया लड़ रही थी दोस्तों, पूरी दुनिया इसमें इन्वॉल्व थी। सेवन ईयर्स वॉर की बात करें, सेवन ईयर वॉर किसके बीच में था? एक तरफ था ब्रिटिश, एक तरफ था फ्रांस। बेसिकली एक्सपेंशन के लिए था, अभी हम सेवन ईयर वॉर्स में नहीं जाते हैं, आप थोड़ा सा एक बेसिक समझ लीजिए। ब्रिटेन का साथ दे रहा था कौन कौन? अमेरिका तो लड़ेगा ही ब्रिटेन के साथ, अमेरिका की कॉलोनी है। प्रूसिया हो गया, ईस्ट इंडिया कंपनी, भारत भी इसमें साथ है, भारत में भी तो वॉर चल रहे हैं ना भैया, सेवन ईयर्स वॉर इधर हो रहा है, इधर भारत में कार्नेटिक वॉर चल रहे हैं। जहां पूरी दुनिया में जहां पे भी ब्रिटेन और फ्रांस थे ना, वो आपस में भिड़े हुए थे इस दौरान। भारत में भी इस समय कार्नेटिक वॉर हो रहा है, लास्ट फेज में थर्ड कार्नेटिक वॉर। भारत में आप जरा रिलेट करके देखिए, इधर 1756 में सेवन ईयर्स वॉर, भारत में बैटल ऑफ प्लेसी होने वाली है, भारत में ब्रिटेन और फ्रांस भिड़े हुए हैं आपस में, ठीक है। अभी हम बात करेंगे दोस्तों इसका भारत पे इफेक्ट क्या पड़ा, आप, आपकी, आपके होश उड़ जाएंगे, है ना, किस तरीके से ब्रिटिशर ने तुरंत आनन फानन में एक्ट किया, है ना। तो अगर हम बात करते हैं तो ये सेवन ईयर्स वॉर जो था, इसमें पूरी दुनिया लड़ रही थी, प्रैक्टिकली पूरी दुनिया लड़ रही थी। और दूसरी तरफ था फ्रांस। फ्रांस के साथ कौन था दोस्तों? French East India Company. Bharat में जो ब्रिटिश के साथ थे वो ब्रिटिश के साथ खड़े हुए थे, और जो फ्रांस के साथ थे वो फ्रांस के साथ खड़े हुए थे। जैसे टीपू सुल्तान, टीपू सुल्तान फ्रांस के साथ थे, है ना। उसके बाद हम देखते हैं रशियन एम्पायर, स्पेन, ये सब फ्रेंच के साथ, फ्रांस के साथ थे, ठीक है। बेसिकली जो कैथोलिक, देखिए यहां पे भी जो झगड़ा था ब्रिटेन और फ्रांस में, अगेन उसकी आप रूट्स में कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट को देखेंगे। ब्रिटेन जो था वो प्रोटेस्टेंट नेशन है, है ना, ब्रिटेन में प्रोटेस्टेंट है, लेकिन फ्रांस में है कैथोलिज्म, पूरा कैथोलिक फ्रांस। तो जितने भी कैथोलिक नेशंस हैं, स्पेन हो गया, रशिया, वो सब फ्रांस को सपोर्ट करेंगे, और जो प्रोटेस्टेंट है वो ब्रिटेन को सपोर्ट करेंगे। हालांकि उस समय प्रोटेस्टेंट ज्यादा थे नहीं, ठीक है। तो सेवन ईयर्स वॉर जो हुआ सात साल तक चला, और इसमें दोस्तों क्या हुआ, सात साल के बाद ऐसी हालत खराब हुई यहां पे फ्रांस और ब्रिटेन दोनों की। ये वॉर जो है वो ब्रिटेन जीता, अल्टीमेटली इसमें ब्रिटेन जीता, लेकिन दोस्तों वॉर जो है, युद्ध ने दोनों देशों की कमर तोड़ के रख दी, ठीक है। और यहां से ही दोस्तों अमेरिका का मूड खराब होना शुरू हुआ। अब इसमें अमेरिका का लड़ तो ब्रिटेन और फ्रांस रहे हैं, इसमें अमेरिका क्या का, का, का क्या लेना देना? अमेरिका का दोस्तों ये लेना देना है कि जब ये वॉर खत्म हुआ ना, तो हम ये देखते हैं कि फ्रांस तो पूरी तरीके से बर्बाद हो गया, ब्रिटेन भी बैंकरप्ट हो गया। बैंकरप्ट इन द सेंस कि ब्रिटेन के पास बहुत अच्छी खासी उसको लॉस हुआ। भैया वॉर आप बिना पैसे के कैसे लड़ सकते हैं? तो ये सात साल तक चला और इतना भीषण युद्ध हुआ, ब्रिटेन जीता, लेकिन बहुत ज्यादा नुकसान हुआ। ट्रीटी ऑफ पेरिस फिर 1763 में साइन की गई, याद है ना, treaty of Paris, Carnatic war भी इसी समय एंड हुआ था, समझ गए। तो अब हम ये देखते हैं कि सेवन ईयर्स वॉर्स ने कमर तोड़ के रख दी अमेरिका की, अमेरिका इधर ब्रिटेन की। अब उसके बाद वॉर के बाद क्या हुआ? वॉर के बाद पैसा तो चाहिए, दोबारा इकोनॉमी को बनाना है, खूब सारा पैसा लेना है, तो एक के बाद एक अजीब और गरीब ब्रिटेन ने एक्ट्स पास कर दिए।
अब जब कानून अजीब होते हैं, जब लोगों के खिलाफ कानून जाएगा तो लोग उठ खड़े होंगे। इसमें दोस्तों एक था सबसे इंपॉर्टेंट स्टैंप एक्ट था 1765 में, फिर एक था टाउनशेंड एक्ट, एक शुगर एक्ट था। शुगर एक्ट की बात करें दोस्तों तो भैया जो शुगर है ना, जो अमेरिका में शुगर हो रही है, चीनी बहुत होती थी, साउथ अमेरिका में चीनी बहुत होती थी, वो स्पेशली सिर्फ और सिर्फ ब्रिटेन में जाएगी और कहीं पे भी आप शुगर नहीं बेच सकते। स्टैंप एक्ट सबसे इंपॉर्टेंट स्टैंप एक्ट की अभी हम थोड़ी देर बाद बात करेंगे, ठीक है। यहां पे एक और एक्ट था, क्वार्टरिंग एक्ट, है ना। क्वार्टरिंग एक्ट 1764 में आया था। इसके, इसमें क्या था कि जो कॉलोनीज है, जो 13 कॉलोनीज है, अमेरिका की आर्मी कहीं पे भी हो, ठीक है, लेकिन उनका खर्चा जो है वो ओरिजिनल 13 कॉलोनीज देंगी, ठीक है। ब्रिटेन का कोई भी लेना देना नहीं है, यानी कि ब्रिटेन के लिए लड़ाई जरूर करेंगे लेकिन खर्चा जो है वो 13 कॉलोनीज देंगी। स्टैंप एक्ट 1765, अगर स्टैंप एक्ट की बात करें 1765 में स्टैंप एक्ट आया था। कुछ भी पब्लिश हो रहा है अमेरिका में, न्यूज़पेपर, किताब, कुछ भी पब्लिश हो रहा है तो उसमें सरकार ठप्पा लगाएगी, ब्रिटेन ठप्पा लगाएगी, जिसके पैसे देने पड़ेंगे आपको, समझ रहे हैं। उसके बाद दोस्तों टाउनशेंड एक्ट, टाउनशेंड एक्ट दोस्तों एक और खतरनाक एक्ट। टाउनशेंड एक्ट की दोस्तों बात करें तो जितने भी एसेंशियल गुड्स थे, जो भी एसेंशियल गुड्स थे वो सिर्फ और सिर्फ ब्रिटेन में ही जाएंगे, बस। तो ऐसे एक्ट्स थे। अब यहां पे American का दिमाग खराब होना शुरू हुआ। बेंजामिन फ्रैंकलिन तो बकायदा प्रेस चलाते थे, उन्होंने बोला अच्छा बेटा स्टैंप एक्ट लेके आ रहे हो, हम यहां पे प्रेस चला रहे हैं, किताबें छाप रहे हैं, तुम्हारा स्टैंप यूज करेंगे, रुको। अब अमेरिका में यहां पे दोस्तों हम देखते हैं कि शुरू हो गया प्रोटेस्ट, ठीक है, अमेरिका में शुरू हो गया प्रोटेस्ट। American जो थे वो आगे जमीन पे, और बहुत सारे लीडर जिसमें बेंजामिन फ्रैंकलिन थे, जो थॉमस जेफरसन थे। अमेरिका यहां पे दो वॉर लड़ रहा था, एक तो वो बैटल फील्ड पे लड़ेगा और एक इंटेलेक्चुअल वॉर था। अमेरिका में दोस्तों बेंजामिन फ्रैंकलिन बहुत इंटेलेक्चुअल थे, जो लिखते थे, बेंजामिन फ्रैंकलिन ने इलेक्ट्रिसिटी इन्वेंट की है, इन्वेंटर थे, फिलोसफर थे, सोशियोलॉजिस्ट, गजब, जो लिखते थे वो पढ़ा जाता था। थॉमस जेफरसन भी ऐसे ही थे। तो एक तबका जो है वो तो इंटेलेक्चुअली अमेरिका को रिप्रेजेंट कर रहा था और एक मैदान में रिप्रेजेंट करेगा। तो अब इस एक्ट के दौरान क्या हुआ कि 1770 में, 1770 में जब लोग बहुत ज्यादा प्रोटेस्ट करने लगे तो होता है बॉस्टन मसाकर, और ये इमीडिएट कॉज था। दो इमीडिएट कॉज थे, एक था बॉस्टन मसाकर और एक था बॉस्टन टी पार्टी, है ना। हर एक वॉर का, एक Revolution का एक इमीडिएट कॉज होता है कि तुरंत युद्ध हो गया। जैसे भारत में ग्रीस्ड कार्ट्रिज, ये इमीडिएट कॉज था, ठीक है, 1857 के वॉर का। तो अब हम ये देखते हैं दोस्तों कि बॉस्टन मसाकर में खाली 5 लोग मारे गए थे। ब्रिटेन ने 5 लोग, यहां तो सड़क दुर्घटना में रो, लोग रोज डेली 5 लोग मर जाते हैं, समझ रहे हैं। लेकिन अमेरिका में जो पाँच लोग मारे गए थे, ब्रिटेन ने पाँच लोगों को मारा, ब्रिटेन ने फायर ओपन कर दी, वो आज तक इतिहास में दर्ज है, जिसको बॉस्टन मसाकर के नाम से 1770 में बॉस्टन मसाकर के नाम से जाना गया। समझ गए? अब जब ये हुआ, कत्लेआम कैसे कर दिया, पाँच लोगों को कैसे मार दिया, लोगों का गुस्सा और ज्यादा फूट पड़ा। जब लोगों का गुस्सा बहुत ज्यादा फूट पड़ा दोस्तों, तब हम देखते हैं टी एक्ट ऑफ 1773 आया। देखिए, अगर चाय की बात करें दोस्तों, तो चाय पूरी दुनिया में पी जाती थी, भारत में ही नहीं दोस्तों, पूरी दुनिया में चाय पी जाती, पी जाती है। और भारत जो है ना, वो टी का लीडिंग एक्सपोर्टर है, फर्स्ट नंबर पे, सेकंड नंबर पे आप थोड़ा देख लीजिएगा। भारत में इधर आसाम हो गया, दार्जिलिंग में बहुत बढ़िया चाय उगाई जाती है और पूरी दुनिया में इसको एक्सपोर्ट किया जाता है। तो ब्रिटेन, अमेरिका, यहाँ सब जगह चाय बेची, तो चाय से इनको बहुत ज्यादा पैसा आता था। तो ब्रिटेन को लगा कि ऐसे तो अमेरिका हमारे साथ, हमारे हाथ से चला जाएगा, क्योंकि इधर American जो थे वो अपने लीडर्स की बात मानने लगे थे। जो थॉमस पेन, इधर, अ, अ, जॉन एडम्स, बेंजामिन फ्रैंकलिन जो कहते थे वो सब मानते थे कि हाँ आप सही बोल रहे हैं। तो ब्रिटेन ने यह सोचा इन सारे एक्ट को हटाओ, तो ब्रिटेन ने सब एक्ट्स को खत्म किया, बस एक एक्ट को उन्होंने खत्म नहीं किया, टी एक्ट को। 1773 के टी एक्ट को उन्होंने खत्म नहीं किया। उन्होंने बोला हम सारे एक्ट को हटा लेंगे, लेकिन ये चाय वाले एक्ट को हम नहीं हटाएँगे। टी एक्ट में दोस्तों क्या था? टी एक्ट में दोस्तों ये था कि टी पे टैक्स लगेगा और जो चाय है स्पेशली वो सिर्फ और सिर्फ ब्रिटेन में ही बेची जाएगी। समझ रहे हैं? ये था टी एक्ट इनका। अब यहाँ पे हुआ क्या कि टी एक्ट नहीं हटाओगे। देखिए दोस्तों, सैमुअल एडम्स थे एक बहुत बड़े लीडर, जिन्होंने सन्स ऑफ लिबर्टी नाम का एक ग्रुप बनाया था। ये जो ग्रुप था ये हिंसा करता था, बिल्कुल ये हिंसावादी था, है ना, पीस भी था, पीसफुल भी था, लेकिन हिंसावादी भी था। अगर हमको आजादी ऐसे, अ, बातचीत से नहीं मिलती तो लड़के लेंगे आजादी, ऐसे था इनका। तो इन्होंने बोला तुम्हारी ऐसी की तैसी, तुम टी एक्ट 1773 का नहीं हटाओगे, रुको अभी तुमको बताते हैं। तो बहुत ही एक फेमस इंसिडेंट होता है बॉस्टन टी पार्टी 16 दिसंबर 1773 में। अब बॉस्टन टी पार्टी में क्या हुआ दोस्तों, देखिए दोस्तों ऐसा है, बॉस्टन टी पार्टी की बात करें तो यहाँ पे चाय जो है ना, चाय वो आती थी और अमेरिका के बॉस्टन, मैसाचुसेट्स, हचिनसन, ये सब जो बंदरगाह थे, ठीक है, यहाँ पे चाय को अनलोड किया जाता था, टी को अनलोड किया जाता था। समझ रहे हैं, शिप से चाय आ रही है और अनलोड किया जा रहा है, ये चीज आप समझे, ठीक है। तो अब हुआ क्या कि सैमुअल एडम्स के sons of liberty, Samuel Adams इसमें डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं थे, वो सब चढ़ गए शिप पे। ऐसी की तैसी तुम कैसे अनलोड कर रहे हो, चाय जब हमने बोला है चाय यहाँ पे नहीं आएगी, रुको अभी बताते हैं। तो सैमुअल एडम्स की सन्स ऑफ लिबर्टी ने क्या किया, चाय से भरा हुआ पूरा का पूरा शिप, ठीक है, हजार पाउंड के लगभग, सब सारी चाय की जो क्रेट्स थी वो फेंक दी समुद्र में, पूरे शिप को डिस्ट्रॉय कर दिया। डिस्ट्रॉय एज इफ कि उन्होंने जो भी चाय टी, इसीलिए इसको बॉस्टन टी पार्टी बोला जाता था, जो चाय की क्रेट्स थी वो उन्होंने फेंक दी समुद्र में, ठीक है। अब यहाँ पे गुस्सा आई ब्रिटिश को।
ब्रिटिश ने बोला कि हमने सारे एक्ट खत्म कर दिए, सिर्फ हमने टी एक्ट लगाया था 1773 में, उसमें भी यहाँ पे इन लोगों को कितनी ज्यादा प्रॉब्लम बहुत हो गया, बहुत ज्यादा हो गया। और अल्टीमेटली हम देखते हैं कि फाइनल एक्ट आता है यहाँ पे इनटॉलरेबल एक्ट, और यही आखिरी कील थी इनकी ताबूत में, आखिरी कील थी ब्रिटिश एम्पायर अमेरिका में जो था। इनटॉलरेबल एक्ट 1774 में आया। इसमें यह था आज से, इनफैक्ट अभी से सारी पब्लिक मीटिंग्स बैन करो, ये लोग बहुत बदतमीजी कर रहे हैं हम लोगों के साथ, जो भी प्रोटेस्टर हो उसको पकड़ के जेल में बंद कर दो, मारो पीटो, हमको कोई लेना देना नहीं है, लेकिन आप इस प्रोटेस्ट को दबा दो। ये ब्रिटिश ने बिल्कुल सोच लिया था, इनटॉलरेबल एक्ट ब्रिटिश लेके आए। लेकिन अमेरिका अब आजादी का स्वाद चख चुका था और अमेरिका अब रुकने वाला नहीं था, समझ रहे हैं। इसी दौरान दोस्तों हम देखते हैं कि 1774 में फर्स्ट कॉन्टिनेंटल कांग्रेस हुई, ठीक है, फर्स्ट कॉन्टिनेंटल कांग्रेस, बड़े-बड़े लीडर्स आए थे यहां पे और 13 कॉलोनीज के रिप्रेजेंटेशन आए थे यहां पे, रिप्रेजेंटेटिव्स थे, ठीक है। अब उसके बाद शुरुआत में ये लोग इतना इंडिपेंडेंस नहीं बोल रहे थे कि हमको आजादी चाहिए, शुरुआत में नहीं बोल रहे थे, लेकिन जैसे जैसे वक्त आगे बढ़ा 1776 आते आते इन्होंने बोला कि हमको आजादी चाहिए। 1774 में दोस्तों हम देखते हैं कि कॉन्टिनेंटल कांग्रेस हुई और वहां पे जो 13 कॉलोनीज के रिप्रेजेंटेटिव है वो आए और उन्होंने स्ट्रैटेजी बनाई कि आगे हमको क्या करना है। उसमें से दोस्तों एक बहुत इंपॉर्टेंट था, नो टैक्सेशन विदाउट रिप्रेजेंटेशन। मतलब देखिए ब्रिटेन में क्या था, अभी मैंने आपको बताया कि जो पूरी पावर थी वो ब्रिटेन के पास थी, पार्लियामेंट में जो लोग बैठते थे वो ब्रिटेन के थे, ठीक है, अमेरिका का कुछ रिप्रेजेंटेशन ही नहीं था और अमेरिका को भर भर के टैक्स देना पड़ता था। तो आप खुद ही सोचिए कि एक देश जिसके लोग उसकी असेंबली में नहीं बैठेंगे तो वो क्यों टैक्स देगा। अमेरिका ये बोल रहा था कि हम तभी टैक्स देंगे जब हमको असेंबली में बैठाओगे अपनी, जब हमको पार्लियामेंट में बैठाओगे, वरना हम टैक्स ही नहीं देंगे। तो हमको पहले रिप्रेजेंटेशन दो तभी हम टैक्स देंगे। तो नो टैक्सेशन विदाउट रिप्रेजेंटेशन, ये नारा बहुत उस समय फेमस हुआ, समझ रहे हैं। ब्रिटेन ने बोला बोलते रहो बोलते रहो, तुम्हारा काम है बोलना, तुम बोलो, हमको कोई फर्क ही नहीं पड़ता है, ठीक है। फिर से हम देखते हैं कि कांग्रेस जो है वो दोबारा यहाँ पे, अ, अ, इसका 1775 में कॉन्टिनेंट, कॉन्टिनेंटल कांग्रेस जो है वो दोबारा यहाँ पे मिली। और इस बार जब कॉन्टिनेंटल कांग्रेस दोस्तों मिली तब उसने, हम ये देखते हैं सेकंड कॉन्टिनेंटल कांग्रेस जब 1776 में मिली तब उन्होंने बोला कि अब हमको लेनी है आजादी, ठीक है। इसी दौरान दोस्तों American revolution शुरू हो गया। 1775 में, अप्रैल 1775 आते आते American revolution शुरू हो गया, ठीक है। लेक्सिंगटन और कॉनकॉर्ड की बैटल्स लड़ी गई। लेकिन अभी दोस्तों मैंने आपको बोला कि American आर्मी, American की जो आर्मी थी कॉन्टिनेंटल आर्मी, और जॉर्ज वॉशिंगटन, जॉर्ज वॉशिंगटन एक कमाल के इंसान, बड़े शर्मीले थे वैसे जॉर्ज वॉशिंगटन, 6 फीट 2 इंच के थे, बहुत शर्मीले थे, बड़े अमीर इंसान।
पिताजी बहुत ही कम उम्र में माता पिताजी छोड़ के चले गए थे। पहले इन्होंने आर्मी ज्वाइन की, ठीक है, पहले इन्होंने आर्मी ज्वाइन की, फिर उसके बाद आर्मी को छोड़ दिया। लेकिन फिर जॉर्ज वॉशिंगटन दोबारा कॉन्टिनेंटल आर्मी को लीड करने के लिए आए, क्योंकि गजब की एडमिनिस्ट्रेशन स्किल्स थी इस इंसान के अंदर, तभी इनको फर्स्ट प्रेसिडेंट बनाया गया। तो जॉर्ज वॉशिंगटन जो है, जॉर्ज वॉशिंगटन हम देखते हैं, इनको कॉन्टिनेंटल आर्मी का जनरल बनाया गया, चीफ बनाया गया। बट आर्मी के पास ना ही पैसा था, पहनने तक के लिए जूते नहीं थे, कपड़े नहीं थे, यूनिफॉर्म कुछ नहीं था आर्मी के पास, लड़े कैसे? लेकिन यहाँ पे जो बेंजामिन फ्रैंकलिन, बड़े बड़े लीडर्स, थॉमस जेफरसन, उनको ये पता था कि अमेरिका बहुत बड़ा है और अमेरिका में लोगों की कमी नहीं है, अमेरिका में लोग अपनी आजादी के लिए लड़ेंगे, ये बिल्कुल पक्का पक्की बात है और ऐसा हुआ भी। अब दोस्तों एक तरफ थे इंग्लैंड, याद रखिएगा जहाँ पे भी इंग्लैंड लड़ेगा इनके सपोर्टर्स को बोला जाएगा रॉयलिस्ट, क्योंकि इंग्लैंड हमेशा रॉयल चीजों में बिलीव करता है, तो हमें इंग्लैंड के, ये ब्रिटेन के सपोर्टर्स को बोला जाएगा रॉयलिस्ट, ठीक है। और American जो थे, American जो लड़ रहे थे, इनको बोला गया पेट्रियट्स, देशभक्त, समझ रहे हैं। तो अब ये पेट्रियट्स वर्सेस रॉयलिस्ट के बीच में 1775 में जंग जो है वो शुरू हो गई। शुरुआत में American कॉन्टिनेंटल आर्मी को बहुत लॉस झेलना पड़ा, समझ रहे हैं। लेक्सिंगटन, कॉनकॉर्ड की बैटल से हार गए। शुरुआत में न्यूयॉर्क तक पे हम देखते हैं कि ब्रिटेन ने कब्जा कर लिया। फिर बाद में जब कॉन्टिनेंटल आर्मी जो है उसने जब हमला किया न्यूयॉर्क पे, तब ब्रिटेन आर्मी ने रिट्रीट किया। अब दोस्तों ये जो बैटल है, ये जो सात सालों तक बैटल चली है, आठ सालों तक बैटल चली है, इसमें दोस्तों कुछ बैटल्स ब्रिटेन जीता, हम बैटल्स पे इतना नहीं जाएँगे, कुछ बैटल्स ब्रिटेन जीता और कुछ बैटल जीता अमेरिका। अमेरिका का साफ-साफ यही मानना था, जो अमेरिका की कॉन्टिनेंटल आर्मी थी, अमेरिका ने यह बोला कि हमको कुछ भी नहीं करना है, जहाँ ब्रिटेन है, जहाँ ब्रिटेन ने अपना कब्जा जमा के रखा है, बस उस शहर को जीत लो, खत्म, सिंपल। और इसी दौरान हो गई 1776 में सेकंड कॉन्टिनेंटल कांग्रेस। अब सेकंड कॉन्टिनेंटल कांग्रेस की बात करें, सेकंड कॉन्टिनेंटल कांग्रेस फिलाडेल्फिया में हुई और 4 जुलाई 1776 में यह बोल दिया गया कि अब हमको चाहिए आजादी। बस यहाँ पे हम देखते हैं इंडिपेंडेंस का ड्राफ्ट तैयार किया पाँच लोगों ने, यहाँ पे पाँच लोगों की बाकायदा कमेटी बैठाई गई। ये याद रखना है दोस्तों, Roger Sherman, Benjamin Franklin, Thomas Jefferson, John Adams और रॉबर्ट लिविंगस्टन। आप देख सकते हैं, ये यहाँ से आप लेफ्ट से आप देख लीजिएगा, ठीक है। तो इन पाँच लोगों ने American इंडिपेंडेंस का ड्राफ्ट तैयार किया बाकायदा, ठीक है। और अब इन्होंने बोला डिक्लेरेशन ऑफ इंडिपेंडेंस, ये डेट याद रखिएगा 4 जुलाई 1776, अमेरिका ने इंडिपेंडेंस को डिक्लेयर कर दिया। अभी आजादी इनको नहीं मिली है, अभी तो वॉर चलना है, लेकिन अमेरिका ने बोला कि अब हम लेंगे आजादी। पाँच लोगों की कमेटी, फाइव मैन कमेटी, जो मैंने आपको दिखाया, फाइव मैन कमेटी थी, और उन्होंने बोला अब हमको चाहिए आजादी।
थॉमस जेफरसन ने इस पूरे सब, जो ये डिक्लेरेशन ऑफ इंडिपेंडेंस था इसको लिखा था, ठीक है। उसका ड्राफ्ट जो है दोस्तों नेट पे अवेलेबल है, आप देख लीजिएगा, है ना। अब उसके बाद सेकेंड कॉन्टिनेंटल कांग्रेस, कांग्रेस होती है, आजादी घोषित कर दी। ब्रिटेन तो अभी है ना अमेरिका में, ब्रिटेन बोलता है अच्छा हमारे रहते हुए तुम आजादी लोगे, रुको अभी तुमको बताते हैं। तो ये जो वॉर है दोस्तों ये चलता जाता है, ये अगले सात सालों तक वॉर चलेगा, ठीक है, सत्रह सौ छिहत्तर तक, सत्रह सौ तिरासी तक ही वॉर चलेगा, समझ रहे हैं। इसमें फिलाडेल्फिया में भी दोस्तों हम देखते हैं कि लड़ाई हुई, दोनों आर्मीज में लड़ाई हुई और इसमें भी ब्रिटेन को जीत हासिल हुई। लेकिन दोस्तों जो साराटोगा की बैटल थी वो एक टर्निंग पॉइंट था। साराटोगा की बैटल जो हुई दोस्तों उसने सब कुछ बदल के रख दिया। American साराटोगा की वॉर को जीत लिया और अमेरिका की आर्मी ने जब साराटोगा की वॉर को जीता तब ब्रिटेन ने अपने हथियार डालने शुरू कर दिए, समझ रहे हैं। सत्रह सौ अठहत्तर में ब्रिटेन के ऊपर वॉर भी, we are in the war with Great Britain, तो डिक्लेयर भी कर दिया, ठीक है। अब दोस्तों American revolution में एक और चीज हुई, अमेरिका अकेले नहीं था। देखिए ब्रिटेन जो है, ब्रिटेन अमेरिका से लड़ रहा था और अमेरिका भी ब्रिटेन, ब्रिटेन से लड़ रहा था, दोनों आपस में भिड़े हुए थे। स्पेन और फ्रांस भी इस वॉर में कूद गए। फ्रांस को यह लगा, एक तो फ्रांस को सेवन इयर्स वॉर का बदला लेना था, फ्रांस को यह लगा कि हम अमेरिका की मदद करते हैं और जब अमेरिका ये वॉर जीतेगा तो हमको बहुत कुछ मिलेगा। तो फ्रांस ने American आर्मी को बहुत कुछ सप्लाई किया, हथियार दिए और आदमी दिए, बहुत कुछ सप्लाई किया, पैसे से मदद की। लेकिन जब अमेरिका जीता तो फ्रांस को एक ढेला नहीं मिला। ऊपर से फ्रांस में आ गया Revolution, फ्रांस में भी तो पैरेलली Revolution आ गया ना, फ्रेंच Revolution, फ्रांस में भी हालत बहुत खराब होगी, समझ रहे हैं। तो कुछ भी नहीं मिला फ्रांस को, ठीक है। और ऐसे स्पेन के साथ हो तो एक तरीके से स्पेन और फ्रांस अमेरिका को मदद कर रहे थे ब्रिटेन के खिलाफ, समझ गए। तो ये चीज, ये वॉर दोस्तों हुआ सैराटोगा में जीती गई और अल्टीमेटली हम देखते हैं कि 1779, 1780, साउथ कैरोलिना, जॉर्जिया, ठीक है, यहां सब पे लड़ाई हुई। सत्रह सौ तिरासी आते आते बैटल ऑफ यॉर्क टाउन लड़ी गई और अल्टीमेटली हम देखते हैं दोस्तों इस बैटल ऑफ यॉर्क टाउन को अमेरिका ने जीत लिया। ज्यादातर शहरों से अमेरिका ने ब्रिटिश आर्मी को भगा दिया। ब्रिटेन के पास अब इतनी ताकत नहीं थी कि इस वॉर को लड़ सके, समझ रहे हैं। तो ब्रिटेन ने हथियार डाल दिए और फाइनली हम देखते हैं कि सत्रह सौ तिरासी में ट्रीटी ऑफ पेरिस साइन हुई। ट्रीटी ऑफ पेरिस साइन हुई, बेंजामिन फ्रैंकलिन गए थे। बेंजामिन फ्रैंकलिन ऑलरेडी पेरिस में थे, मैंने बताया था जॉर्ज वॉशिंगटन जमीन पे लड़ रहे थे, लेकिन बाकी जो काम है, जो पेपर वर्क है, वो Benjamin Franklin, Thomas Jefferson, John Adams, ये लोग कर रहे थे। बेंजामिन फ्रैंकलिन ऐसे थे जो भी वो लिखते थे, पढ़ने लिखने का बहुत शौक था बेंजामिन फ्रैंकलिन, वो तो साइंटिस्ट थे एक तरीके से, उनकी ऑटोबायोग्राफी पढ़िएगा, कमाल की है। तो बेंजामिन फ्रैंकलिन जो भी लिखते थे वो लोग पढ़ते थे और उस समय पढ़ने का इस तरह शौक भी नहीं था, उसके बावजूद बेंजामिन फ्रैंकलिन को बहुत ज्यादा पढ़ा जाता था। तो बेंजामिन फ्रैंकलिन गए थे वहां पे सत्रह सौ तिरासी में ट्रीटी ऑफ पेरिस साइन हुई बाकायदा। अमेरिका ने यहां पे आजादी ले ली ट्रीटी ऑफ पेरिस में। हम ये देखते हैं कि ब्रिटेन को, ब्रिटेन ने अमेरिका को रिकॉग्नाइज कर दिया बाकायदा।
America was United States were recognised और एक नए देश की स्थापना हो गई बिल्कुल आजाद, United States of America. Original 13 colonies थी और आज 50 स्टेट्स हो गए हैं। ट्रीटी ऑफ पेरिस, ये दोस्तों ये चीज आप याद रखिएगा, ठीक है। ट्रीटी ऑफ पेरिस साइन हुई थी 1783 में, समझ गए। अब उसके बाद दोस्तों क्या हुआ 1783 के बाद दोस्तों अगर फाउंडिंग फादर्स ऑफ अमेरिका की बात करें तो इसमें जॉर्ज वॉशिंगटन तो है ही है। 7 लोगों को फाउंडिंग फादर्स बोला जाता है। एक तो जॉर्ज वॉशिंगटन है, दूसरे थॉमस जेफरसन है, और ये सब प्रेसिडेंट रहे थे। फिर जॉन एडम्स है, फिर बेंजामिन फ्रैंकलिन है, फिर जेम्स मेडिसन है, जॉन जे और अलेक्जेंडर हैमिल्टन, समझ रहे हैं। तो इन 7 लोगों को फाउंडिंग फादर्स ऑफ अमेरिका बोला जाता है। अब दोस्तों इसके बाद अमेरिका का संविधान बनाना था, ठीक है। अमेरिका तो जीत गया वॉर, अमेरिका का संविधान कैसे बनाए? तो अमेरिका ने अपना संविधान बनाना शुरू किया, सत्रह सौ चौरासी में शुरू किया, ठीक है। सत्रह सौ सत्तासी आते आते अमेरिका का संविधान तैयार हो गया था और इसमें अमेरिका ने सबसे इंपॉर्टेंट बिल ऑफ राइट्स जोड़ा था, बिल ऑफ राइट्स जो कि फंडामेंटल राइट है। लोगों को सबसे ज्यादा तवज्जो दो, bill of rights is equal to fundamental rights. उस समय फंडामेंटल राइट्स को बिल ऑफ राइट्स बोला जाता था कि लोगों के क्या राइट्स हैं। और फिर हम देखते हैं कि जो रेनेसा, जो प्रबोधन काल था, ये बहुत अच्छी चीज है दोस्तों, और ये शायद पहली बार ऐसा हुआ है जब अमेरिका में Revolution आया था एक मतलब ज्यादा रिप्रेजेंटेशन के लिए, लोगों को उनके राइट्स मिले। और जब अमेरिका आजाद हुआ तो लोगों को उनके राइट्स मिले, है ना। अमेरिका का संविधान इस तरीके से फ्रेम किया गया कि लोगों को सारे राइट्स दिए गए, बिल ऑफ राइट्स में इसके बाकायदा प्रावधान थे। फिर उसके बाद एक democratic government, executive, legislative, judicial, Montesquieu के चेक्स एंड बैलेंसेस, मॉन्टेस्क्यू के प्रिंसिपल को फॉलो किया गया। एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेटिव एंड जुडिशियल, जो ज्यादातर डेमोक्रेसी में होता है ना, मैं एम लक्ष्मीकांत पढ़ा रहा हूं, उसमें मैंने बताया था भारत का भी ऐसा ही ढांचा है। तो फेडरल गवर्नमेंट की स्थापना हुई अमेरिका में, और अमेरिका का संविधान जो है वो 1789 में लागू कर दिया गया, इफेक्टिव हो गया। इफेक्टिव 1789 में अमेरिका का संविधान जो है वो आ गया। और ओरिजिनली बिल ऑफ राइट्स की बात करें तो ओरिजिनली 10 अमेंडमेंट्स थे, ठीक है, 10 अमेंडमेंट्स किए गए थे बिल ऑफ राइट्स में, और 1791 में बिल ऑफ राइट्स को भी पार्ट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन बना दिया, और अभी 27 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स है, समझ रहे हैं। अब भारत में क्या हुआ, देखिए भारत में दोस्तों यहां पे टीपू सुल्तान लड़ रहे थे, ब्रिटेन अमेरिका में हार चुका था। ब्रिटेन को यह पता था कि जहां पे हमारी कॉलोनीज है अब हमको वहां पे दमन की नीति अपनानी होगी, वरना वो भी हमको उखाड़ के फेंक देंगे, और अब भारत को वो नहीं खो सकता था। बोला जाता ना भारत जो है ब्रिटेन के सर का मुकुट था, ठीक है, तो भारत को वो नहीं खो सकता था। तो भारत में साउथ में इस समय टीपू सुल्तान अकेले खड़े हुए थे, टीपू सुल्तान खाली वही बचे थे, क्योंकि इधर मराठा तो मराठाओं की बहुत हालत खराब हो गई थी दोस्तों, ठीक है। अगर हम बात करते हैं फिर इधर, अगर हम इधर नॉर्थ में बात करें तो बंगाल तो पूरा इधर ब्रिटेन के कंट्रोल में आ गया था। तो अल्टीमेटली साउथ में टीपू सुल्तान अकेले खड़े हुए थे, और टीपू सुल्तान बड़े ताकतवर थे, और टीपू सुल्तान को भी फ्रांस से सपोर्ट कर रहा था।
फ्रांस और टीपू सुल्तान साथ में लड़ रहे थे। तो अब ब्रिटेन ने बोला कि अगर हमने टीपू सुल्तान को नहीं हराया तो ये हमको उखाड़ के फेंक देगा। तो इसीलिए सत्रह सौ निन्यानवे में, 1799 में टीपू सुल्तान को खत्म कर दिया गया। ये इफेक्ट था American revolution का दोस्तों। ब्रिटेन में बहुत तगड़ा इफेक्ट, ब्रिटेन सदमे में चला गया था कि जहां पे भी हमारी कॉलोनीज है बिल्कुल दबा के रखो उनको, उनके लोगों को, उनकी आर्मी को, मतलब वो तो आर्मी उन्हीं के ही अंडर थी, समझ रहे हैं। तो ये चीज हुई। अब स्लेव्स की भी दोस्तों फटाक से स्लेव्स की बात कर लेते हैं। स्लेवरी का क्या हुआ? देखिए अमेरिका के जॉर्ज वॉशिंगटन ये मानते थे कि स्लेवरी जो है वो ठीक है, है ना। जॉर्ज वॉशिंगटन और अमेरिका में जो लोग लड़ रहे थे उनके पास खुद भी बहुत सारे स्लेव्स थे। स्लेवरी एक बहुत एक काला इतिहास है। थॉमस जेफरसन के पास स्लेव्स थे, है ना। हालांकि थॉमस जेफरसन ही एक ऐसे इंसान थे जो ये बोलते थे कि स्लेवरी जो है वो बिल्कुल सही नहीं है, slavery is not at all right. But उनको यह भी लगता था कि देखो अफ्रीका में ज्यादा अपॉर्चुनिटी नहीं है, अगर अफ्रीकन यहां पे रहेंगे, अमेरिका में रहेंगे तो उनको ज्यादा अपॉर्चुनिटी मिलेगी, ज्यादा समृद्ध होंगे, वो पैसा उनके पास आएगा। लेकिन जैसे जैसे वक्त आगे बढ़ा ऐसा कुछ नहीं हुआ और अल्टीमेटली 1864, 1861 में स्लेवरी के लिए American सिविल वॉर हुआ, जब कंडीशन बहुत ज्यादा खराब हो गई। तो स्लेवरी अमेरिका ने अबॉलिश नहीं की थी, वो चलती रही। जॉर्ज वॉशिंगटन से पूछा गया, जॉर्ज वॉशिंगटन को पहला प्रेसिडेंट बनाया, दो बार प्रेसिडेंट बने थे ये, 1789 से लेकर 1797 तक। तो जॉर्ज वॉशिंगटन से पूछा गया कि क्या आपको बोले, योर हाइनेस बोले, राजा महाराजा क्या बोले? जॉर्ज वॉशिंगटन ने बोला, बहुत कमाल के इंसान थे, आप मुझे मिस्टर प्रेसिडेंट बोलो। यहां तक कि जॉर्ज वॉशिंगटन ने सैलरी भी नहीं ली थी, पैसे भी नहीं लिए थे। जॉर्ज वॉशिंगटन ने बोला कि जो पैसे हैं यहां पे, जब संविधान बना तो जॉर्ज वॉशिंगटन प्रेसिडेंट थे, इनको सैलरी मिलनी थी। तो जॉर्ज वॉशिंगटन ने बोला जो पैसे आ रहे हैं ना मुझे मत दो, देश के लिए लगा दो, मुझे पैसे नहीं चाहिए, पैसे की मुझे कोई, क्योंकि मैं बहुत अमीर हूं ऑलरेडी, मैं क्या करूंगा पैसों का। फिर दोस्तों जॉन एडम्स राष्ट्रपति बनते हैं सत्रह सौ सत्तानवे से अठारह सौ एक, फिर थॉमस जेफरसन अठारह सौ एक से अठारह सौ नौ, फिर जेम्स मेडिसन और जेम्स मुनरो। ये पांच शुरू के पांच राष्ट्रपति आप जरूर याद रख लीजिएगा। तो ये American revolution पे दोस्तों लेक्चर था। आई होप आपको क्लियर हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off. अगला लेक्चर आएगा 28 मई को फ्रेंच Revolution पे। Thank you so much.